नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक और episode Darling Gas Agency presents the TYSON TALK SHOW दिल से, को sponsored by Comsol water ionizer. हमारे हॉस्पिटैलिटी पार्टनर है Pips hotel and Obsidian Blue hotel. हमारे जो फूड पार्टनर है वो है Mockingbird restaurant and Garden Fresh restaurant, and of course our beverage partner the Black Hole energy drink and Papum Pare tea state. So sponsors, आशा करता हूं आप सेटिस्फाइड हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। आज हमारे साथ एक ऐसा मेहमान है जिनको मिलने के लिए मैं बहुत उत्साहित था। He is a very very young officer, a very very young talented person who by sheer hard work has reached the penultimate ना, जो सरकारी नौकरी का जो सबसे ऊपर वाला लेवल होता है ना, वहां पहुंच के बैठा हुआ है। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूं the recently qualified UPSC officer mister doctor Austin Tayeng. Sir, स्वागत है आपका हमारे शो में।
Thank you, thank you for inviting me.
Well you know, आवाज़ सुन के बहुत आपको लग रहा होगा कि चुपचाप वाला है, बट बहुत दमदार वाला है। हाँ, डॉक्टर है ना, Mumbai का टॉप कॉलेज से मेडिसिन पढ़ा है एंड देन यूपीएससी क्लियर किया है, उससे पहले एपीसीएस ऑफिसर रह चुका है। सो आवाज़ पे मत जाइए। तो सर, अ, सीधा शुरुआत करते हैं आपके जो ये, अ, प्रिपरेशन का जर्नी से। आई एम श्योर यही बहुत लोगों को सुनने मन हो रहा होगा, ये जो प्रिपरेशन का जर्नी है। सर, कितना घंटा पढ़ते थे आप?
घंटा अब देखा जाएगा तो दो घंटा तो मिनिमम रहता था। 2020 से मैंने क्या किया, 20 से 22, 2020, 20 से लेकर 2021, 22 तक ऑलमोस्ट सुबह एक घंटा द हिंदू पढ़ने में लग जाता था और शाम रात को करंट अफेयर्स, फोरम आईएएस और इनसाइट आईएएस का current affairs, daily current affairs पढ़ता था।
हम्म। जी।
तो at least there is the minimum, like दो घंटा तो मिनिमम हर दिन पढ़ता था। फिर आ, दूसरा सब्जेक्ट पढ़ने वाला तो वो तो एक्स्ट्रा रहते थे, लेकिन अगर सब्जेक्ट नहीं पढ़ता था तभी एटलीस्ट दो घंटा तो ये करंट अफेयर्स और न्यूज़पेपर पढ़ने में लग जाता।
जी। मतलब मैं भी एक्चुअली मैं चौंक गया था। ओके, दो घंटा देना है तो ट्राई करना पड़ेगा हमको भी ना, ऐसा लगा सुन के। बट जैसे कि सर ने अभी बताया, एक घंटा न्यूज़पेपर पढ़ता था, एक घंटा करंट अफेयर, बाकी सर सब्जेक्ट का तो बेहिसाब है मतलब वो।
एक्स्ट्रा है।
एंड मैं दोस्तों बता देना चाहता हूँ, यूपीएससी की जो तैयारी ऑन द जॉब किया है इन्होंने ना, मतलब नौकरी करते करते किया है ना, something that we can't even imagine ना, सोच के एकदम बहुत अलग से लग जाता है कि इतना पढ़ने वाला ना। तो सर कितना डिफिकल्ट था? आपने एपीसीएस भी क्वालिफाई किया था at a very young age, आप मेडिसिन कंप्लीट करके आपने एपीसीएस, अ, क्वालिफाई किया। उससे पहले, अ, मेरे ख्याल से आप, अ, यू नो, अ, अ, कोविड के समय में भी आप बहुत एक्टिव थे। तो सबसे पहले तो सर ये बताइए, how difficult is it like एक, uh, you are already a state bureaucrat, ऐसा हो कि सर यूपीएससी जैसे बड़ा एग्जाम का तैयार करना, what are the challenges and what are your solutions to that challenges sir?
आ, इसमें मैं पहले डॉक्टर से शुरू करता हूँ।
जी जी
मैं एक medical officer था प्राइमरी हेल्थ सेंटर में। दो हज़ार अठारह को मैंने MBBS कंप्लीट किया था, फिर 2018 को ही ज्वाइन कर लिया।
जी जी।
तो चार साल के लिए मैंने जॉब किया, तो 18 से 22 तक।
ओके।
फिर उसमें 22 में मैंने ज्वाइन किया एक civil service के तौर पे अरुणाचल पे, circle officer या APCS पे।
APCS
तो उसके बीच में कोविड ने मुझे बहुत लाइक डिस्टर्ब भी किया पढ़ाई में, क्योंकि लाइक 19 से मैंने जब शुरू किया था पढ़ाई तब मेरा एटलीस्ट इतना अच्छा फ्लो में था कि लाइक उस समय ही पहली अटैम्प्ट में मेरा मेंस भी हो गया था यूपीएससी का, और इंटरव्यू भी दिया था, मगर 14 मार्क्स से छूट गया था, 14-15 मार्क्स से।
जी। Oh my goodness.
तो फिर कोविड आया, कोविड में 2020 और 2021 में like first phase, second phase, third wave और first wave, second wave, third wave के कारण पढ़ ही नहीं पा रहा था।
Hmm.
फिर फिर भी लाइक इट्स लाइक कि आप थोड़ा डेडिकेटेडली काम पर पढ़ाई करते हैं तो अरुणाचल में क्या है कि comparatively it's a very competitive like exam है, लेकिन कंपेरेटिवली आप देखा जाएगा तो अरुणाचल में आप मेहनत करेंगे तो आप एवरेज स्टूडेंट होने से भी हो जाता है। तो मेरा भी लाइक एटलीस्ट उतना मेहनत नहीं होने के का, कारण भी, लेकिन फिर भी हो गया APCS, क्योंकि जितना मैं दे सकता था लेकिन कोविड ड्यूटी के कारण उतना नहीं दे पाया, फिर भी हो गया था।
जी।
तो 2020 में हो गया था, फिर दो साल में प्रीलिम्स तक क्लियर नहीं कर पाया था यूपीएससी का, फिर because of Covid duty and all
हम्म। Because of जबकि पहले आपने इंटरव्यू भी दे के आए थे।
दे देखे आए थे।
ओके।
फिर दो साल मुझे प्रीलिम्स भी क्लियर नहीं कर पाया, बट आफ्टर ट्वेंटी यहाँ जॉब छोड़ने के बाद यहाँ ट्वेंटी टू में ज्वाइन किया मैंने civil service circle officer के तौर पे अरुणाचल में। फिर जब तब जाके काम थोड़ा लाइट हुआ, फिर सीनियर्स भी थोड़ा मिनिमल वर्कलोड मुझे देते थे, तो फिर मुझे 2022 में मैंने अच्छे से पढ़ाई किया, तो इसमें इस बार मेरा ये साल ट्वेंटी में क्लियर हो पाया। तो इसमें मोटिवेशन वही रहता था कि एक तो डॉक्टर वाला ये है कि डॉक्टर फेस में आप जो एक एक ही लाइक सीमित लेवल में आप प्रमोशन होने से भी टू थ्री प्रमोशन के बाद भी एक ही सीमित एरिया में आप जो मदद कर सकते हो।
जी जी। हम्म।
तो when you become a civil servant like CO रहते हो, ESC रहेगा तो आपका जुरिस्डिक्शन बढ़ता है, आप मोर पीपल को हेल्प कर पाओगे।
या हम्म। एग्जैक्टली।
लाइकवाइज आप बैक एंड ऑन द करियर में डीसी बन जाते हो तो पूरा डिस्ट्रिक्ट को आप मदद कर पाओगे।
जी। एग्जैक्टली।
So that's one of the motivation रहता है हमेशा वो, मतलब आप चाहता है ना लोग बाग भी कि प्रोग्रेस हो ज़िंदगी में, तो वही एक मोटिवेशन हुआ करता था।
जी।
फिर दूसरा तो मम्मी पापा भी बोलते थे, भैया भी वगैरह वगैरह।
हम्म।
फिर इसमें फिर जब घुसा सिविल सर्विस circle officer के तौर पे, तब मालूम चला कि यूपीएससी मतलब में और प्रमोशन इसको यहाँ भी थोड़ा कम है, तो यूपीएससी में बेहतर रहता है बोल के।
हम्म। जी। ओके।
तो मोर ओवर एलिट सर्विसेज में माना जाता है, तो Like I tried for that also again कि मैं लास्ट टाइम चौदह मार्क्स से चुका था तो इस बार क्यों ना कर पाए बोल के।
हाँ। जी।
तो होपफुली थैंकफुली इस बार हो गया मेरा।
And congratulation sir for that ना।
Thank you thank you
बड़े आराम से इन्होंने बता दिया ना कि ना 18 में हम ये ये किया था, फिर सीओ बन गया, फिर medical officer बन गया, you know it sound so easy है कि नहीं?
जी।
इतना आराम से बता दिया, लेकिन सर को ही पता होगा और, और सर की जो क्लोज वाले को पता होगा कि मेहनत सर बहुत किया होगा शायद आपने। आप you being so humble and modest, बहुत ही मॉडेस्ट बन रहे हैं सर कि हो गया हो गया, बट आई थिंक सर मेहनत तो बहुत किया होगा आपने सर।
हाँ। हाँ इसमें मैं एक बात बोलना चाहूँगा लाइक मेहनत पर से नहीं, आप थोड़ा सोशली ऑफ भी होना पड़ेगा लाइक कट ऑफ भी होना पड़ेगा।
जी जी जी। हम्म।
जब मैं डॉक्टर था तो एटलीस्ट लाइक लिटरली चार साल में मैंने एक दो दोस्त ही बनाया है। लाइक जो पहले से दोस्त थे वो अलग बात है, नया दोस्त एक दो ही बनाया।
वाह,
फिर जब यहाँ circle officer ज्वाइन किया, इस पर भी मैंने एक नया दोस्त तक नहीं बनाया क्योंकि मुझे पढ़ाई करना था। क्योंकि अगर मैं दोस्त बना लूँगा नया वाला तो जहाँ भी पोस्टिंग प्लेस है वहीं जाने की कोशिश करूँगा रात में, तो मैं क्या और कोई डिस्ट्रैक्शन नहीं होने के लिए वो भी कट ऑफ करना पड़ता है। लाइक सोशल लाइफ भी थोड़ा बहुत कट ऑफ करना पड़ता है, सेक्रीफाइसेस भी काफ़ी रहते हैं क्योंकि दोस्त एंजॉय कर रहे हैं, बर्थडे सेलिब्रेट कर रहे हैं, न्यू ईयर तक सेलिब्रेट हो रहा है, फिर हमें उसमें करने नहीं मिलता था कि पढ़ाई करना है करके, तो सेक्रीफाइसेस भी काफ़ी रहते हैं।
बिल्कुल।
तो
जबकि आप एक ऑलरेडी एक फर्स्ट क्लास ऑफिसर थे, तो बहुत लोगों के लिए ये होता है कि पेनल्टीमेट ड्रीम होता है ना, अभी सीओ बन गया, अभी हटाओ बाकी सब ना, रात को दोस्तों के साथ कैरियोके में रात भर गाना गाना है। ओके, मेरे बहुत सारे दोस्त भी हैं जो करते हैं ऐसा circle officer बनने के बाद, प्लीज़ आप जारी रखिए। <laughs> लेकिन सर ने जैसे बताया, अगर लाइफ में आगे बढ़ना है तो इट्स ऑल अबाउट सेक्रीफाइसेस ना, हार्ड वर्क तो है और सेक्रीफाइसेस भी करना पड़ेगा।
हम्म।
दोस्तों आज तक जितने भी गेस्ट आए हैं TYSON TALK SHOW में, आ, मैं ये चीज़ जरूर सुनता हूँ लोगों के मुंह से that personal sacrifices has to be made ना। And sir what motivated you, जैसे कि आपने बताया कि आप डॉक्टर थे एंड देन फिर आप civil service में गए, but when when you were a child sir, जब आप आ, बच्चे थे तो डू यू थिंक कुछ क्वालिटीज इनबॉर्न होता है जो UPSC जैसा लेवल का एग्ज़ाम क्रैक करता है, तो उसमें सर कुछ पहले से फिट करके इनबिल्ट कुछ होना पड़ता है या sir anyone can you know, और is it really that something has to be inbuilt in them? ये पूछना चाहूँगा सर।
आ, मैं इस पे कहूँगा कि लाइक हार्ड वर्क करना ही पड़ेगा आपको।
जी
लाइक आपका पास वो परसिवरेंस होना पड़ेगा, लाइक आप कंटिन्यू पढ़ाई कर सकने का वो क्षमता रखना पड़ेगा। क्या हुआ था लाइक क्लास ट्वेल्थ में मैं JNV Yachuli में था पहले, जवाहर नवोदय विद्यालय Yachuli.
जी जी।
तो वहाँ पे टीचर्स की बहुत कमी थी, लाइक एक दो टीचर्स थे, फिजिक्स बुक है वहाँ क्ला, क्लास ट्वेल्व का अभी भी चलता है, पार्ट दो दो बुक होता है, एक और सेकेंड।
जी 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 बिल्कुल।
तो पहला जो है वो पढ़ा दिया था सर ने, फिर सेकेंड का सिर्फ हाफ तक ही पढ़ाया, तो उसके बाद सेकेंड बुक का जो हाफ पोर्शन है उसको पढ़ाया ही नहीं पूरा साल में, और ट्वेल्व का एग्ज़ाम आने वाला था।
अरे बाप रे।
तो मेरा लकीली इनफ मेरा एक किसी दोस्त ने ट्यूशन कर लिया था, प्राइवेट ट्यूशन वेकेशन टाइम में, मैंने उसका बुक लिया, उसका नोटबुक लिया, फिर छापा, उसी को पढ़ के गया। और फिर पढ़ने के लिए भी लाइक मेरा यहाँ लाइक नवोदय में पूरा क्लासरूम में पढ़ाई करता था, फिर हॉस्टल में पढ़ाई नहीं कर पाता था क्योंकि पूरा डॉर्मेट्री स्टाइल रहता है, पूरा डॉर्म डॉर्मेट्री में रहता है, तो पढ़ाई होता नहीं, कोई ना कोई हल्ला होता ही है।
हल्ला गुल्ला हो गया।
तो वो सबसे बचने के लिए भी क्या करता था, आफ्टर डिनर मैं और मेरा दोस्त ने लाइक हॉस्टल, एक दो हॉस्टल वहाँ खाली रहता था, मतलब बड़ा बड़ा हॉस्टल्स, क्योंकि नंबर ऑफ स्टूडेंट इंटेक थोड़ा कम है, तो उसका, उसको तोड़ के वहाँ पे एक वॉशरूम था, बाथरूम है नॉट टॉयलेट, बट बाथरूम में हम लोग रिजर्व कर दिया था, रूम पे जाके वहीं पे बाथरूम में पढ़ना शुरू कर दिया था मेरा दोस्त और मैं।
हम्म। Wow
तो फिर बाद में दोस्त, दूसरे दोस्त लोग भी इंस्पायर हुए, तो कुछ कुछ दोस्त लोग भी एक एक बाथरूम रिजर्व कर लिए, ताला मार के बैठ गया, फिर हम लोग वहीं पे पढ़ाई करते थे। तो मैंने कक्षा बारह के विदा टीचर के भी बहुत सारा लाइक सब्जेक्ट्स लाइक कंप्लीट ही अच्छे से नहीं कर पाया, वैसे भी करके भी फिर भी खुद पढ़ा, एक सेल्फ स्टडी करने का भी वो जोश रहना चाहिए।
wow
तो बाथरूम में मैंने पढ़ा, ये तो जे एन वी एक्चुअली कोई भी पूछ सकता है कि टू थाउजेंड ट्वेल्व बैच वाला को हुआ था कि नहीं हुआ था। ये सच है कि मतलब एक दोस्त है वो अभी शायद आनी में जॉब करता है, तो वो हम दोनों ने हॉस्टल को खोला, फिर वहाँ के बाथरूम को रिजर्व करके ताला लगा के वहीं में अंदर में ब्लैंकेट बिछा के पढ़ाई करते थे, एटलीस्ट शांत माहौल रहो।
wow and this is we are talking about 2012 okay? <laughs> ओ सात सत्तर अस्सी नाइनटीन सिक्सटी सेवेंटीज का बात नहीं this is happening in 2012 sir.
हम्म।
I mean
तो वही मतलब अगर टीचर नहीं रहता भी है तो वो जील रहना चाहिए आपको बचपन से ना, पढ़ाई ख़त्म करने का, ये हुआ हुआ
मतलब अंदर से मोटिवेशन होना पड़ेगा।
होना पड़ेगा। हाँ।
यही this is the thing that sets apart आप यही कहना चाहते हैं जो टॉप लेवल के एग्जाम्स क्लियर करते हैं वो बच्चे के अंदर इनबिल्ट मोटिवेशन रहता है सर कि लाइफ में कुछ करना है बचपन से पढ़ लिख के कुछ करना है सर ना।
यस यस
सर ये मेरे ख्याल से सर यही कहना चाहते हैं। एंड देन सर रिसर्च किया है ऑफ कोर्स हमने आपके ऊपर। एंड देन बाथरूम में पढ़ पढ़ के किताब आधा पढ़ा के भी he scored 91 I think you scored in 92 93 sir आपका परसेंटेज था शायद ना उससे भी ज़्यादा था क्या ट्वेल्व में सर?
हाँ, 94.6 percent.
94.6 ladies and gentleman bathroom में पढ़ाई कर करके बिना टीचर के okay so if you are not working hard then don't expect anything ना लाइफ में कुछ नहीं मिलेगा आपको ना। सीओ बनने के बाद medical officer होने के बाद still continuing that hard work ना सर। एपिसोड खत्म ही नहीं हुआ and I am already inspired okay like I am so inspired ना। वेल सर ये तो हो गया आपकी जो एकेडमिक्स uh, की जो आपके जो प्रिपरेशन के बारे में जो आपने हार्ड वर्क किया बहुत मेहनत किया एंड डिजर्वेडली आप आ गए हो अभी एक बहुत ही अच्छी पोजीशन में। तो अभी हम ये जानना चाहेंगे कि now we have come to know Doctor Austin Tayeng जो यूपीएससी क्लियर किया है। अभी हम ये जानना चाहते हैं कि Austin Tayeng एक uh, पढ़ाई अगर नहीं कर रहा होता है देन uh, क्या कर रहे होते हो आप लाइक और व्हाट इज़ योर पैशन ये भी तो जानना पड़ेगा ना यूपीएससी क्लियर करने वाला लोग क्या क्या पैशन होता है सर? कुछ आपका अगर है तो बताइए सर।
अ, मुझे भी यूट्यूब पसंद है। <laughs> मैं भी यूट्यूबर ही बनता।
अरे वाह। <laughs>
अगर वो नहीं होता मैं भी वही एक्सप्लोर करता हूँ। चैनल भी बनाया वो अलग बात है कि मैंने सारा वीडियो प्राइवेट करके रखा है।
अरे।
एक दो वीडियो को छोड़ के तो शायद यूट्यूब ही करता मैं भी।
ओ,
मुझे लाइक 2010 से ही भैया के नेरिस में जब गया था तब से आदत लग गया था कि यहाँ यूट्यूब में भी सोर्स ऑफ इनकम है ऐसे।
ओ, हम्म, ओ,
अगर मैं तब से शुरू करता तो अलग बात है बट MBBS ज्वाइन किया तो फिर मैंने छोड़ दिया है सब।
हाँ, वाह, मतलब यूट्यूबिंग का कीड़ा है।
हाँ।
<clears throat> आपके अंदर भी है मतलब यूट्यूबिंग।
हम्म।
तो वाई नॉट सर अगर ए, एक आईपीएस ऑफिसर है हरिद्वार का I think Deepak Rawat if I am not wrong कुछ रावत करके है।
हम्म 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 यस यस
तो वो तो सर वाह जहाँ भी छापा मारने से भी वो तो पूरा कैमरा वैमरा लेके जाता है।
हाँ हाँ हाँ।
तो बाद में सर आपसे भी ऐसा एक्सपेक्ट तो नहीं करेगा ना हम लोग कहीं छापा वापा मारने गया पूरा कैमरा जा रहा है ऐसा कुछ तो सर करने का कुछ।
अ, शायद शायद नहीं होगा क्योंकि लास्ट टाइम हमें ट्रेनिंग दिया गया था लाइक लवासना में ही मसूरी में ही एपीसीएस ऑफिसर्स को भी ट्रेनिंग किया था एक महीना का।
जी। जी जी जी।
तो उसमें भी बताया गया था कि थ्री ए होना पड़ेगा वो तो एक ए जो एनोनिमस एनोनिमिटी था तो एनोनिमस रहना बेहतर है एक ब्यूरोक्रेट को बोल के।
ओके।
तो मैं भी वही चाहूँगा कि एनोनिमस ही रहो ज़्यादा मतलब मीडिया में ना आए ताकि अपना काम बोले बस।
मीन्स एक यूट्यूबर का प्रोबेबली अंत हो गया है लेकिन एक अच्छा <laughs> यूपीएससी ऑफिसर मिल गया हम लोगों को ना। That is so nice. Uh, sir, another thing uh, that uh, I would like to ask you, this is also related uh, to preparation, क्योंकि दर्शक मेरे ख्याल से ये जानना चाहेगा कोचिंग का एक कीड़ा होता है सर ना तो coaching of course it it is not necessary ये तो सब जानते हैं but does it really help अगर आप कोचिंग करें तो कुछ फ़ायदा मिलता है क्या सर?
हम्म। हाँ ये एग्जैक्टली मैं अगर आप पूछता नहीं तब भी मैं बोलता ये बारे में क्योंकि लाइक नाइनटीन से मैंने शुरू किया था मैंने सेल्फ स्टडी पूरा किया था।
आपके नज़रिए से बताइए। जी। जी। जी।
तो विद सेल्फ स्टडी इंटरव्यू तक पहुंचा था बट उसका फोर्टीन फिफ्टीन मार्क्स छूटने का रीज़न यही था कि मेंस में जब देने गया एग्ज़ाम तो मुझे कुछ कुछ टॉपिक मेंस का पार्ट है बोल के मुझे मालूम तक नहीं था।
विदाउट कोचिंग था, सेल्फ स्टडी किया, तो I had no idea like कुछ कुछ टॉपिक्स ये भी है। जी एस वन में जैसे कि एक रहता है सोसाइटी, इंडियन सोसाइटी, मुझे मालूम ही नहीं था, विदाउट पढ़ के वो दिया।
जी।
पेपर टू में एक तो गवर्नेंस रहता है, मुझे मालूम नहीं था कि गवर्नेंस भी उसका पार्ट है, तो वो बिना पढ़ के गया। फिर थर्ड में होता है कि पर्सनैलिटीज ऐसा है, साइंटिफिक पर्सनैलिटीज ऑफ इंडिया, तो मुझे वो मालूम नहीं था।
हम्म।
उस साल, उस साल एक एग्जाम क्वेश्चन आ गया, दो क्वेश्चन आ गया उस पर, तो वो भी मुझे मालूम नहीं था।
जी।
ऐसा हो कि मुझे पता चल गया था कि कौन कौन सा क्वेश्चन के कारण मेरा वो थर्टीन फोर्टीन मार्क्स छूट गया। तो विदाउट कोचिंग होने पर सेल्फ स्टडी में क्या होता है कि मुझे तीन साल लग गए कि ओके ये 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 कोर्स में भी होता है, ये ये पढ़ने से, तो गाइडेंस बहुत ज़रूरी होता है।
हाँ। हम्म।
तो कोई भी मुझसे पूछता है तो मैं यही बोलता हूँ कि मैंने पर्सनली दो महीना क्रैश कोर्स किया है, बस वही है, और, और others is self study because obviously time नहीं है जॉब में तो।
हाँ, जी। जी।
तो मैं किस, कोई भी पूछता है तो मैं बोलता हूँ कि अगर आप अफोर्ड कर सकते हो तो ज़रूर कोचिंग कीजिए, बिकॉज वो इतना अच्छा गाइडेंस देता है। मेरे जैसे तीन साल वेस्ट मत कर दीजिए, और अटेम्प्ट अच्छा निकल गया, अगर प्रीलिम्स क्लियर हो गया, मेंस में ऐसे हड़बड़ा गया मेरे जैसे, तो फिर थर्टीन फोर्टीन मार्क्स छूटेगा तो कितना लॉस लगेगा आपको।
हम्म। हम्म।
तो मैं वही बोलता हूँ कि आप अफोर्ड कर सकते हो तो ज़रूर कीजिए, और अफोर्ड नहीं करता है तो सेल्फ स्टडी से भी हो जाएगा।
हम्म।
मैं खुद सेल्फ स्टडी करके ही हुआ हूँ, लेकिन वही है कि गाइडेंस दो महीना तो क्रैश कोर्स किया बस, बट उसमें सेल्फ स्टडी में आपको टाइम लग जाएगा।
हम्म।
तो एटलीस्ट एक गाइड अच्छा वाला ले लो, कोई टीचर किसी को पकड़ लो, कोई कोचिंग इंस्टीट्यूट का टीचर्स किसी को भी ले लो, वो लोग भी बहुत हेल्पफुल रहते हैं अगर आप पूछेंगे उनको, सर मैं स्टूडेंट नहीं हूँ बट काइंडली गाइड में कैन यू डू दैट बोल के।
हम्म। हम्म।
या फिर यूट्यूब, मेरा तो ज़्यादातर सोर्स तो यूट्यूब से ही था। मृणाल का जो है ज्योग्राफी, हिस्ट्री, उसका इकोनॉमी बहुत अच्छा रहता है, तो मैं वहीं से पढ़ता था।
हम्म।
तो मैं बोलूँगा कि if you can afford coaching then kindly do, because the direction they give ना, मतलब वो आपका सेल्फ स्टडी में बहुत टाइम वेस्ट हो जाएगा।
हम्म।
अगर नहीं होता है तो सेल्फ स्टडी से हो जाता है, but it's better if you, if you can afford it.
Takes time ना सर। मतलब ये जो दिमाग में रह, रहता है ना कि हम में से, I am sure many aspirants are watching, दिमाग में रहता है कि कोचिंग करने से ही मतलब हो गया ना, मतलब ये बिल्कुल नहीं है।
हम्म, हम्म।
कोचिंग में सिर्फ मेंटरिंग के लिए जाते हैं और गाइडेंस के लिए जाते हैं ना।
हम्म, हम्म, हम्म।
पढ़ाई तो करना पड़ेगा दोस्त ना, अगर यूपीएससी क्लियर करना है तो कोचिंग जाएगा, शाम को आके सो जाएगा, नहीं होगा सर ना।
हम्म, हम्म, हम्म।
वहाँ गाइडेंस मिलेगा, मेंटरिंग मिलेगा, बट पढ़ाई तो करना पड़ेगा ना सर। ये बहुत ही, अ, अ, मेरे ख्याल से बहुत लोगों को फ़ायदा होगा ये चीज़ से ना।
हम्म।
दूसरा सर, अ, और एक चीज़ मैं आपको, ये भी कंट्रोवर्शियली, थोड़ा कंट्रोवर्शियल है हाँ सर, ये भी, the percentage of IITs and, uh, medical students clearing UPSC exam थोड़ा हाई होता है सर, ऐसे लगता है हमको, स्पेशली अरुणाचल में जितना अब, अब, क-, कालिंग तायेंग सर को देख लीजिए, आईआईटीएन है, आप भी अभी ये, अ, डॉक्टर है एंड देन पहले जितना ये जो uh, जितना IAS ऑफिसर है Prince one Prince guy was DC no Prince Dhawan he was also an IITian और एसपी साहब था हर्षवर्धन वो भी आईआईटीएन है।
हम्म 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 हम्म
तो सर ये क्या रिलेशन है मतलब? क्या साइंस वाला लोग का कुछ एज होता है क्या sir? Something anything
I think ये सोसाइटल रीजन है, क्योंकि लाइक क्या होता है, थोड़ा बच्चा पढ़ाई में ठीक है तो साइंस में भेज दो, तो उसी कारण वो एज चला जाता है। बट ऐसा नहीं है क्योंकि जैसे कि इस बार का मैडम पेविका मैडम है, वो आई थिंक वो इकोनॉमिक ग्रेजुएट है, आई थिंक एमए भी यही से आरजीयू से किया है, तो उन, उन्होंने तो इतना अच्छा स्कोर किया।
जी जी। ओह हम्म।
It's not necessary but one of the reason वही है कि अच्छा पढ़ाई हो गया तो साइंस में भेज दो, साइंस में भेज दो, जॉब मिलेगा इसको अच्छा, तो वही मुझे लगता है वही रीज़न है,
हम्म। ओके। हम्म, मतलब सर सब्जेक्ट से इतना फ़र्क नहीं पड़ता है लेकिन जो मैन पावर है जो आ, जो क्रीमी लेयर है वो साइंस में चला जाता है।
फ़र्क नहीं पड़ता है। हम्म, हाँ, साइंस में चला जाता है ज़्यादातर, इसलिए बड़े बच्चे हो।
वही तो एंड बाय दैट वर्च्यू उस हिसाब से ओके क्योंकि सर आ, देखा है पढ़ता तो आर्ट्स का सब्जेक्ट ही है सर।
हाँ हाँ हाँ, वही वही।
लेकिन आईआईटीएन वाला लोग दिस वाज मीन्स जैसे कि सर ने अभी बताया ना आपको IAS ऑफिसर बनना है तो आईआईटी का थ्रू ही जाना ज़रूरी नहीं है ना सर।
ज़रूरी नहीं है। हाँ।
मेडिकल का थ्रू ही जाना ज़रूरी नहीं है। आप अच्छा से पढ़ाई करिए बेबिका मैडम जैसे आप आरजीयू से पढ़ाई करके भी आप आराम से बन सकता है ना। So that is so inspiring ना सर ये ये भी सुन के बहुत अच्छा लगा। और अभी सर नाउ आपसे कुछ हम बातें करेंगे sir you worked four years as a medical officer and I am sure you must have you know cherish that experience ना। चार साल और आप हमको अलग से लगता है सर आप बहुत मिस करेगा होगा लगता है हमको डॉक्टरी को। <laughs> तो सर कोविड में कोविड का समय में सर एज अ डॉक्टर जब कोविड नया नया आ रहा था तो सर क्या क्या एज अ medical officer सुनने में आया सर बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ें हुआ आपके साथ थोड़ा रोशनी डालिए सर ये चीज़ पे।
हाँ, इस पे वही बोलूँगा कि यूजुअली जब पेशेंट ओपीडी में आता था, पहले कोविड से पहले बोल रहा हूँ, कोली Covid during Covid also, but Covid से पहले जब पेशेंट आता था तो दवाई लिखता था, तो अगले दिन वो टेस्ट का रिजल्ट लेने आता था, तो मैं पूछता था ना कि आपका अभी बीमारी कैसा है दवाई के कारण, तो बोलता सर बहुत अच्छा हो रहा है बोलने से बहुत खुशी मिलती थी ना, अच्छा लगता था कि हाँ मेरे कारण ये हुआ।
जी। जी। जी जी। हाँ।
फिर जब सीओ बना तो क्या हुआ कि कोई एसटी के लिए आता है, कोई बर्थ सर्टिफिकेट को करेक्ट करने के लिए, या फिर वो एफिडेविट बनाने आता है, तो मैं तो बाहर में ऐसे टहल रहा होता है तब भी मैं बुला लेता हूँ, अरे आ जाइए आ जाइए बोल के, फिर उनका जल्दी जल्दी से निपटा रहता है।
यस हम्म। हम्म
अगर उनका विटनेस नहीं रहता है अभी तो किसी और को मैं बुला देता हूँ, कभी कभी मैं खुद भी विटनेस बन जाता हूँ किसी और से साइन कराने के लिए।
वाओ
ऐसे तो उसमें तो इंस्टेंट मतलब मदद कर देता है तो अच्छा लगता है, इसमें तो नेक्स्ट दिन पता चलता था, तो ये फ़र्क था।
हम्म। हम्म हम्म
तो ड्यूरिंग कोविड बहुत सारा वाला एक इंटरेस्टिंग वाला एक वो देखा नोटिस किया ट्रेंड की जब फर्स्ट वेव हुआ था तो लोगों को ये कन्विंस करने में लग गया था कि कोविड एक बहुत ही लाइक खतरनाक बीमारी है।
जी। कंटेजियस है, हाँ।
हाँ कंटेजियस है बट लाइक लोग बाग लाइक इतना डर गया था ना लाइक थोड़ा सा होने से भी इतना डरता था अरे ये नहीं बोल के लाइक एक मुझे क्लियरली याद है like there was a Muslim community तो उनको उस समय तबलीगी जमात का कुछ कुछ इशू चल रहा था तो पीपल वर लाइक बस्ती में था मैं तो बस्ती में था तो बस्ती में ये लाइक ये लोग भी तबलीगी जमात से आया होगा but they had no related relation but still they were like that तो हम जो बोला हो जाएगा हम उनको समझा देंगे बोल के।
हम्म। hmm. हम्म, या जी हाँ।
मैं खुद वहाँ पर्सनली गया फिर उनको समझाया कि देखो बस्ती वाला अभी तो बहुत लाइक उसमें है हाई में है लाइक कुछ भी हो सकता है तो आपको मैं क्वारंटाइन में डाल देता हूँ फोर्टीन फिफ्टीन डेज़ के लिए आपके लिए भी बेहतर रहेगा।
हम्म, हाँ।
वो अलग बात है कि वो पासीघाट जाके आया था बट स्टिल उनको वही तो मैंने क्वारंटाइन रखा फिर स्पेसिफाई कर दिया बस्ती वाला भी खुश कि हाँ क्वारंटाइन में चला गया वो लोग भी खुश मैं भी बोला आप लोग भी बाहर नहीं निकलेंगे तो बस्ती से कोरोना भी नहीं लगेगा आपको तो इसलिए आपके लिए भी बेहतर है दोनों के लिए भी बेहतर हो जाएगा बोल के ऐसा किया।
ओ। हाँ। एग्जैक्टली, हाँ। हम्म।
तो फर्स्ट वेव में लोगों को यही समझाने में लगा कि इतना कोविड डरावना नहीं है मत डरिए फिर भी लोग बाग तो इतना मतलब अलग से स्टिग्मा रह गया था कोई क्वारंटाइन सेंटर से बाहर आने पर भी लाइक पत्थर वत्थर फेंकते थे उसके घर में ऐसे ऐसा हालत हो गया था।
जी।
फिर सेकेंड वेव में जब आया सेकेंड वेव में कोई केयर ही नहीं कर रहा है मतलब कोविड होने पर भी है बोल हम हम अभी बोल रहे नहीं अभी कोविड डेंजरस है अरे मतलब आप रहिए मतलब ना टेस्ट कराइए मतलब मानता नहीं है वो लोग तो वो उल्टा हो गया था।
<laughs> एग्जैक्ट ऑपोजिट। <laughs>
बट कोविड में काफ़ी मतलब मेहनत करना पड़ा लाइक मेरा मेरा यहाँ तो एक मेरा एक एमओ इंचार्ज रहता था पर उनको भी लाइक मैन पावर की कमी के कारण उनको डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में बुला लिए थे तो मैं अकेला डॉक्टर रह गया था फिर नर्सेस भी दो मुझे सिर्फ था और दूसरा सारा स्टाफ तीन चार स्टाफ को ले गया।
अरे। हम्म। Only two nurses.
तो I had I had या I had just two nurses myself personally and two staff और ये पांच स्टाफ मिलके हम लोग काम कर रहे थे और हमारा जो सैनिटरी असिस्टेंट बोलते हैं जो उसका कॉमनली स्वीपर बोलते हैं तो उनको भी ले गया।
वाह। जी जी जी।
तो विदाउट <laughs> उसका स्वीपर यानी कि सैनिटरी असिस्टेंट चार पाँच महीना चलाना पड़ा।
वाह। खुद ही झाड़ू वगैरह एवरीथिंग। ओह my goodness.
हाँ तो उनको बाद में एक दो महीना के बाद एडजस्ट कर रहा था तो हो नहीं पा रहा था तो मैंने बोला आउटसोर्सिंग किया। तो आउटसोर्सिंग में भी वो सर को बोला मैंने कि हमारे मतलब कंसर्न अथॉरिटी को बोला कि थोड़ा आउटसोर्सिंग कर रहा है तो काइंडली कुछ उसके लिए भी वो सैलरी कुछ दीजिए बोला तो बोला खुद मैनेज करो बोला।
Hmm, obviously yes, बिल्कुल।
तो मैंने लाइक चार महीने के लिए मैंने अपना सैलरी से मैनेज किया था उसका आउटसोर्स वाला क्या बट बाद में तो वो हो गया मतलब रिफंड हो गया मार्च के बाद तो बट लाइक पता नहीं था मैं तो हो जाएगा करना ही पड़ेगा क्योंकि स्टाफ भी कितना करेगा ना वो बहुत तो उसमें वही उसमें मैन पावर की बहुत कमी रह गया था।
अरे। वाह। हम्म, ओके। हम्म। हम्म, बिल्कुल।
तो उसके बाद एक और एक प्रॉब्लम था कि बस्ती बस्ती में हर कोई भी बाहर से जब आते थे क्वारंटाइन करता था तो उसमें भी बोल रहा है कि घर घर जाके क्वारंटाइन का वो एक रेड वाला पोस्टर चिपका बोल के, तो उसमें वो रहता था।
हम्म हम्म हम्म।
तो मुझे नर्स लोग बोलता है, नर्स और स्टाफ लोग बोलते हैं सर हम लोग तो जाने के लिए गाड़ी नहीं है, ये नहीं है। तो फिर मैंने खुद का पेट्रोल यूज़ किया। मुझे भी लगा कि मैं सैलरी तो सबसे ज़्यादा मेरा ही है नर्स स्टाफ से, तो मेरा सबसे ज़्यादा सैलरी तो मैं ही चला जाता बोल के।
वाह बट हर कोई तो नहीं सोच
मैंने पर्सनली लाइक जितना भी मेरे वो उसमें PHC के अंदर में जितना मैंने पर्सनली सबको मैंने पर्सनली क्वारंटाइन जा जाके चिपकाया, फिर समझाया भी।
अ,
तो आशा लोग भी बस्ती से यही बोलते थे सर आप खुद आइए तभी विलेजर्स समझते हैं लाइक बस्ती के लोग, क्योंकि क्या रहता है कि बस्ती के लोग मतलब वो लोग विश्वास नहीं करते, आशा बोलते हैं तो नहीं नहीं क्यों करेगा, तो खुद डॉक्टर आते हैं समझाते हैं आप क्वारंटाइन में रहिए वरना एक्सटेंड हो जाएगा ऐसा ऐसा करके।
हम्म,
तो जितना भी क्वारंटाइन हुआ है वहाँ मैं इसलिए पूरा पर्सनली सबका घर गया तो मुझे मालूम है किस किस को क्वारंटाइन हुआ था बोल के।
हम्म, वाह
तो ये सब ये सब तो हाँ इंटरेस्टिंग ये सभी रहेगा।
बिल्कुल इंटरेस्टिंग एंड then sir एक चीज़ मैंने नोटिस किया you know you you have went out of your ये जो कॉल ऑफ ड्यूटी जो आपका ड्यूटी का दायरा है उससे बाहर निकल गया।
हम्म।
एंड I am sure आपके जैसे काफ़ी डॉक्टर्स बहुत सारे जो front line workers I think Covid was you know Covid ने बहुत कुछ सिखाया है सर हमें ना और बहुत लोगों को बदल भी दिया है नज़रिया भी बदल दिया ना sir.
हम्म।
So nice to hear ना, ना अभी एक इतना डेडिकेटेड वाला जो ऑफिसर है जो कॉल ऑफ ड्यूटी से बाहर जाता है वो भी एक और बड़ा ओहदा पे बैठेगा एक बहुत अच्छा पोजीशन पे बैठेगा। आई मीन तेरे होप है मतलब ना दुनिया में अभी भी होप है ऐसा बहुत अच्छा लगता है सर सुन के ना। Then let me come to the next question sir मैं आपसे थोड़ा सा अगेन uh, आजकल जो माहौल जो चल रहा है हम पूरे डिटेल में नहीं जाएँगे बट ये जो माहौल चल रहा है you know शक का थोड़ा माहौल है कोई ऑफिसर बन के भी आता है तो there are many people questioning their credibility ना। तो मैं आपसे सर बस इतना पूछना चाहूँगा और या इतना आश्वासन आपसे लेना चाहूँगा अश्योरेंस लेना चाहूँगा कि आज के डेट में सर कोई बंदा या बंदी अगर मेहनत करेगा तो गारंटी अगर सच में मेहनत करेगा तो सर क्या गारंटी है कि उसको एक अच्छा जॉब मिलेगा?
हाँ, क्योंकि उसका एग्जांपल मैं खुद हूँ।
हम्म,
लाइक मैंने खुद मेहनत करके ही डॉक्टर मिला, फिर ए पी सी एस भी क्रैक किया, फिर जाके अभी यू पी एस सी हुआ।
जी।
तो मेहनत करेंगे तो ज़रूर हो जाएगा। वो भले ही ये जो फियास्को के चलते कुछ होते हुए भी अगर आप मेहनत करने लगे, क्योंकि काफ़ी लोग मैं जानते हैं पर्सनली, लाइक मैं खुद लाइक उनसे इंटरेक्ट करता हूँ मेरे ही लाइक कलीग से, तो लगता है कि अरे ये तो मुझसे भी सही में बहुत ब्रिलियंट है, फिर भी मुझसे भी लाइक ब्रिलियंट है, फिर उनको भी लेकिन आजकल शक करते हैं, but still like they are like I know कि हाँ ये इतना ब्रिलियंट आदमी है तो इसको तो कभी वो नहीं, उससे नहीं देखना चाहिए।
जी जी जी। हम्म। हम्म।
तो I have seen like they like उनका हार्ड वर्क ये सब देखा, तो हार्ड वर्क करेगा तो ज़रूर हो जाएगा, अचीवेबल है सब कुछ।
हम्म। सो Hear it from the horse's mouth ना, सीधा जो जेन्युइन एग्जाम्पल है उससे ही सुनिए कि अगर मेहनत करेगा, अगर आप हार्डवर्क करेगा तो आपको सक्सेस मिलेगा। जीता जागता सबूत हमारे साथ बैठे हुए। So my dear friends, yes, माहौल थोड़ा खराब हो चुका है अभी, थोड़ा सा प्रॉब्लम आया है सोसाइटी में, but society in itself has not become completely hopeless, right sir?
हम्म।
मेहनत करेंगे अभी भी बहुत कुछ अचीव होगा ना सर। बहुत अच्छा लगा ये सुन के। अभी सर मैं थोड़ा सा यू नो एक बहुत ही इनफॉर्मल सा क्वेश्चन पूछना चाहूँगा ना, ये भी बहुत बहुत लोगों के मन में होता है ना। Of course sir you are unmarried, so young, okay, बहुत यंग है सर, हाँ सर बहुत यंग है, सो अनमैरिड भी है। तो सर अभी सर ये क्या बोलता है, शादी का प्रपोजल सर कितना आता है और कैसे कैसे आता है? <laughs> आपको डायरेक्टली नहीं आने से भी सर, आपको भी डायरेक्ट आता होगा, या आपके पेरेंट्स को सर शादी का कितना प्रपोजल आ रहा है? और
<laughs> ये तो <laughs> मेरा जब मैं डॉक्टर था तब भी आता था, बट वो रेयर होता था थोड़ा बीच बीच में, मुझे कभी नहीं आया, लाइक पेरेंट्स के थ्रू ही आया, लाइक पेरेंट्स बताता कि उन्होंने बोला था, ये बोला था।
<laughs> अरे वाह, पेरेंट्स
फिर इसमें जब मैं सीईओ बना तब तब जो नंबर ऑफ प्रपोजल ज़्यादा हुआ।
जी, <laughs> और थोड़ा इंक्रीज, वाह,
अभी जब रिजल्ट आया तो रिजल्ट के दिन में ही आया बोलते हैं, लाइक मुझे पर्सनली कभी नहीं आया, लाइक मॉम डैड को आता है। तो वही है, लाइक अभी तो ऐसा कोई प्लान तो नहीं है, अभी ट्रेनिंग भी है, लाइक एटलीस्ट अगर ज्वाइन करूँगा तो दो साल का ट्रेनिंग रहेगा, उसके बाद ही कुछ सोचूँगा अगर होना भी है तो।
ओके,
अभी तो कोई प्लान नहीं है।
वाह, हाँ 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 सर,
लाइक फ़नी वाला चीज़ ये है कि लाइक मेरे मेरे लाइक जो बेस्ट फ्रेंड तो नहीं बोलूँगा, मेरे जो कलीग्स है, लाइक कलीग नहीं, जूनियर जो कॉलेज समय में, उनके पापा के थ्रू भी आया था, उनको भी नहीं मालूम, लेकिन उनको भी नहीं पता था कि उनका तो मतलब रिश्ता हमको भेजने की कोशिश किया गया था।
हम्म, अरे वाह, <laughs>
तो मैंने जब उनको बताया तो वो भी हंस रहे, अरे मुझे भी मालूम नहीं है।
क्या पता मालूम भी था होगा उसको।
नहीं।
<laughs> एनीवे सर ना, तो देखिए मतलब ये मजाक मजाक में पूछ लिया हम ना, लेकिन जैसे कि सर ने बताया ना, सर जो है टोटली आइसोलेटेड रखा था अपना आपको पढ़ते समय में, बाथरूम में बंद हो के पढ़ा है, मीन्स ऑब्वियस बात है सर, स्टूडेंट लाइफ में आप लव लेटर तो लेके घूम नहीं रहा था होगा सर, है कि नहीं सर?
हम्म, हम्म।
एंड देन आप स्टूडेंट समय में भी आप इतना पढ़ाई किया है, लेकिन अभी देखो शादी का रिश्ता किसका पास आ रहा है?
जी जी।
आप जो दुनिया भर का लव लेटर लिख रहा था आपका पास तो नहीं आ रहा है ना शादी का रिश्ता, अच्छा अच्छा वाला सर का पास ही आ रहा है। ओके, सो एक जीता जाता एग्जाम्पल है कि आप मेहनत करेंगे, कुछ अच्छा करेंगे लाइफ में, देन सक्सेस जरूर आएगा आपके पास ना। बातें कर करके तो सर बहुत अच्छा लग रहा है आपके साथ, बट uh, क्या करेगा सर, काल का ये जो प्रकोप है इसको भी एक्सेप्ट करना पड़ेगा।
हम्म।
So we have come to the end of today's show, but sir जाते जाते मैं आपको दिस इज दिस इज ये एपिसोड का ये शायद सबसे इम्पोर्टेंट भाग होगा ना।
What would you like to tell to the youth of today's, uh, हमारे जो दर्शक हैं, जो यंग व्यूअर्स हैं, उनको आप क्या कहना चाहेंगे प्रिपरेशन को लेके या लाइफ का एटीट्यूड को लेके, और हमारे जो पेरेंट्स हैं उनको भी सर आप क्या कहना चाहेंगे? काइंडली प्लीज़ डू एड्रेस, uh, हमारी जनता को सर।
ओके, इसमें तो <laughs> प्रिपेयर तो नहीं किया लाइक, लेकिन लास्ट आई थिंक कल, कल या परसों भी मैं यही बोला था कि like be happy where you are ना।
जी। हम्म।
तो like I am like this year hoping कि कौन सा मिले, लाइक कोई भी मिलेगा तो मैं खुश रहूँगा, लाइक होपफुली हायर एस मिल जाए तो वो भी मैं उसमें भी खुश रहूँगा।
हम्म।
तो जहाँ भी है लाइक पेरेंट्स लोग को भी अगर वो कुछ बोलना है तो मैं वही बोलूँगा कि बच्चों को लाइक केयर कीजिए और एक पेरेंट्स थोड़ा स्ट्रिक्ट रहिए, क्योंकि दोनों पेरेंट्स थोड़ा लीनियंट रहेंगे तो <laughs> अच्छा नहीं है।
प्रॉब्लम है।
जैसे कि मेरे पापा काफ़ी स्ट्रिक्ट थे बचपन में, सोचा था इतना स्ट्रिक्ट क्यों है, लेकिन अभी मैच्योरिटी आने पर पता चला कि उसकी स्ट्रिक्टनेस अच्छा था।
हाँ। हम्म। हम्म।
मम्मी तो बहुत लीनियंट थे, बट स्ट्रिक्टनेस एक पेरेंट्स को रहना चाहिए।
हम्म।
और मेरे लाइक, अ, कलीग्स या दोस्त या स्टूडेंट्स लोग को यही बोलूँगा कि मेहनत करिए, और जहाँ मतलब एक डायलॉग है ना, लाइक कौन कहता है आसमान में सुराग नहीं हो, हो सकता, एक पत्थर तो तबीयत से फेंको यार।
हम्म। वाह,
और like you can literally like create a hole in the clouds if you do like do it with your like dedication और दिल से करेगा तो ज़रूर हो जाएगा।
वाह, sky. hmm.
पर मेहनत तो करना पड़ेगा, लाइक वो भी एक मेहनत नहीं, कंटिन्यूस मेहनत करना पड़ेगा। और ऐसा नहीं है कि आप ब्रेक भी ले सकते हैं। मैं को भी पर्सनली ब्रेक रहता था, वो अलग बात है कि पढ़ाई वाला करंट अफेयर्स और वो तो ब्रेक नहीं लेता था, बट अदर वो स्टडी सब्जेक्ट के लिए मैं यूजुअली ब्रेक लेता था, कभी भी सीरीज़ देख लेता था तीन चार दिन का।
हम्म। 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 हम्म।
तो ब्रेक भी लीजिए, क्योंकि कोई भी इंसान कंटिन्यूस नहीं पढ़ सकता है, क्योंकि ये तो न्यूज़पेपर तो मेरे लिए आदत हो गया था, बट अदर देन दैट वो सब्जेक्ट वाला तो मैं तो लाइक लिटरली सात दिन में एक दो दिन ही पढ़ता था, फिर सीरीज़ देखता था, मूवीज़ देखता था।
जी। हाँ, हाँ। हाँ।
तो ब्रेक कोई भी नहीं पढ़ सकता, <laughs> कंटिन्यूस तो कोई नहीं पढ़ सकेगा। तो मैं वही बोलूँगा ब्रेक भी लीजिए, पढ़ाई भी कीजिए और कंटिन्यूस खुद को एक एक पे एक एग्ज़ाम कोशिश करते रहिए।
हम्म। जी। हम्म।
अगर ए पी सी एस नोटिफिकेशन नहीं आ रहा है तो एक बीच में एस आई आ जाता है, उसको ट्राई कीजिए, फिर दूसरा कोई आ जाता है, आर ओ आ जाता है, उसको ट्राई कीजिए, तो आपका फ्लो बना रहेगा।
हम्म। हम्म।
वही बोलूँगा मैं।
मेहनत जारी रखना है और कंसिस्टेंसी रखना है सर, ये कहना है ना, एक, एक दो दिन का जोश नहीं है, कंसिस्टेंटली मेहनत रखना, सेल्फ सेक्रीफाइस करना है और ये नहीं तो कुछ ना कुछ में ट्राई करते रहना है ना।
या कंसिस्टेंसी, हाँ। हम्म, हम्म।
तो, uh, we are so happy sir आप हमारे बीच में आए, हम, uh, यू नो, एंड बहुत ही अच्छी अच्छी बातें की। Uh, जनरली एक होता है कि ना यूपीएससी, uh, ऑफिसर है तो एक होता है कि यू नो बहुत स्ट्रिक्ट होगा, बहुत, uh, यू नो थोड़ा सा, uh, बोरिंग टाइप का इंसान होगा, बट बोरिंग तो नहीं है, ओके, कसम से बोल रहा है। Off the camera also we talked a lot, not boring at all. TYSON TALK SHOW family की तरफ से, uh, Austin Tayeng, doctor Austin Tayeng sir को बहुत बहुत शुभकामनाएँ सर। आप जिस तरीके से, ईश्वर ने आपको ये जो सफलता नवाजा है, we pray that you achieve more and more. And then जो आपका ये जो जज्बा है कि सोसाइटी को आप जो गिव बैक करना चाहते हैं as a doctor, as a bureaucrat, ये सर कंटिन्यूस रहिए। आप हमारे स्टेट को आगे लेके जाइए और ख़ुद भी आगे जाइए सर, यही हमारे लिए दुआ है। और हमारे TYSON TALK SHOW की तरफ से सर एक छोटा सा भेंट है आपके लिए, आ, ये हम ज़रूर देखना देना चाहेंगे आपको सर, काइंडली इसको एक्सेप्ट करिए।
Okay, thank you, thanks a lot, thank you for having me.
या sir, अरे सर, तो, तो दोस्तों इसी के साथ हम आज के एपिसोड के अंत में आ चुके हैं। We had a wonderful time with Dr Austin Tayeng. Recently UPSC crack किया इन्होंने, बहुत ही अच्छी अच्छी बातें की हैं हमने, बहुत ही इंस्पायरिंग बातें की हैं। हमारे साथ जुड़े रहिए, हमारे एपिसोड को देखते रहिए, हमें लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और शेयर करिए। मिलते हैं आपको अगले एपिसोड में एक बहुत ही बढ़िया हस्ती के साथ, कुछ नई नई बातों के साथ। थैंक यू, धन्यवाद। See you on the other side.